नवश्कार मैं हूँ सूकरती, रोई, चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है आज की वक्त में लाइस्टाइल से जुड़े बदलाव और खराब डाइट के कारण पुरुशों के ब्रेस्ट साइज में बदलाव आम बात है कुछ पुरुशों में स्तनों का आकार बढ़ जाने का कारण खराब तरीके से एक्ससाइज या जिम करना भी होता है पुरुशों के ब्रेस्ट साइज में बदलाव तब आता है जब ब्रेस्ट टिशूज का साइज बदलने लगता है इसके प्रमुक कारण है पहला तो ब्रेस्ट पर फैट बढ़ जाना और दूसरा कारण जिसे मेडिकल भाषा में गाइन को मेस्टिया कहते हैं शरीर में एस्ट्रोजन हार्मून बढ़ने पर ब्रेस्ट के टिशूंज प्रतिक्रिया करते हैं जिसकी वज़ज़ से पुरुशों के स्तन बनने शुरू होते हैं लेकिन पुरुषों को ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हर व्यक्ति में ज़रूरी नहीं है कि ब्रेस्ट साइज में बदलाव या स्तन बनना गाइने को मेस्टिया के ही कारण हो ये समस्या चेस्ट पर फैट के खटा होने की वज़से भी हो सकते हैं बता दें कि टेस्टेस्टरोन और एस्ट्रोजिन में असंतुलन होने की वज़से पुरुषों के ब्रेस्ट साइज में बदलाव आम है लेकिन ये समस्या चेस्ट पर फैट बढ़ने के कारण भी हो सकती है सबसे पहले मिरर के सामने खड़े हो जाएं और अपने चेस्ट को टेच करके देखें अगर ये फ्लैट है या थुल्थुला है तो इसका मतलब है कि ये समस्या एक्स्ट्रा फैट के कारण ही हो रही है इसके अलाब आप अपने ब्रेस्ट के निपल को हलके से पकड़े और अगर इसमें आपको किसी तरह की गांट या असमानिता नजर आती है तो ये गाईने कोमेस्टिया के कारण हो सकते है इसके अलाव अगर आपके breast या chest को छूने में कट्वोर लगता है तो ये भी gynecomastia का ही लक्षण है gynecomastia या man boobs का एक और लक्षण है फूला हुआ और सीधा निपल अगर आपके निपल एकदम सीधे और फूले हुए है तो gynecomastia का लक्षण होता है इस परिशानी से बचना है तो सबसे पहले तो अपनी डाइट से मीट का सेवन कम कर दें वजन कम करने की कोशिश करें और body fat को भी कम करें डाइट में high fiber की प्रचूर मात्रा लें साथी regular exercise और परियाप्त मात्रा में पानी जरूर पियें लेकिन अगर यह समस्या इसके बाद भी ठीक ना हो तो डॉक्टरी संपर्क करना जरूरी है उमीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले